Let's do question number first of exercise 3E, that is linear equation two variable. Friends, इस एक्सरसाइज का कोई इंट्रो नहीं है, ये आपको क्वेश्चंस देख के ही समझनी पड़ेगी, इसलिए आप प्लीज़ सारे क्वेश्चंस देखेंगे और उसको बार-बार बनाने का ट्राई करेंगे, तभी ये आपको आ सकता है चैप्टर, राइट। ये हम सेवेंथ और एट्थ में भी ऑलरेडी पढ़ चुके हैं और नाइन्थ में भी पढ़ा है, लेकिन इस टाइप के क्वेश्चंस हम ऑलरेडी सेवेंथ और एट्थ क्लास में पढ़ चुके हैं, जो मैंने लीनियर इक्वेशन वन वेरिएबल का होते हुए टू वेरिएबल्स में कराया था, वो अब आपको यहाँ पे ईजिली समझ में आ सकता है। Let's see. अब यहाँ पे Question 1 में कह रहा है five chairs and four tables together cost rupees fifty six hundred. इसका मतलब पाँच चेयर और चार टेबल की कॉस्ट दोनों मिला के कितनी बैठ रही है, फिफ्टी सिक्स हंड्रेड की। While four chairs and three tables together cost, और लेकिन चार चेयर और तीन टेबल की कॉस्ट कितनी है, फोर थ्री फोर जीरो है। तो हमें क्या निकालना है, find the cost of a chair, एक चेयर की कॉस्ट और एक टेबल की कॉस्ट निकालनी है। तो जब ये कह रहा है find the cost of chair, हमें ये बता रहा है कि हमें चेयर और टेबल की कॉस्ट निकालनी है, तो हम इसी को एक्स और वाई मान लेते हैं। तो हमने लिखा let chair be x and table be y. Chair को हमने एक्स मान लिया और टेबल को हमने वाई मान लिया, राइट। अब कह रहे हैं फाइव चेयर्स, तो फाइव चेयर की जगह अब हमें एक्स लिखना होता है और टेबल की जगह हमें वाई लिखना होता है। तो five x and four table together, together का मतलब प्लस, तो five x plus four y cost दोनों की कितनी आ रही है, फिफ्टी सिक्स हंड्रेड। तो नेक्स्ट पेज पे लिख लेते हैं five x plus four y equals to fifty six hundred. ये आ गई हमारी फर्स्ट इक्वेशन, राइट। अब नेक्स्ट इक्वेशन में क्या कह रहा है, नेक्स्ट इक्वेशन के लिए कह रहा है कि फोर चेयर्स, मतलब चेयर हमने एक्स मानी थी तो four x and three table, table हमने वाई मानी थी तो थ्री वाई टुगेदर, तो मतलब प्लस, तो क्या आया four x plus three y cost rupees, तो मतलब इक्वल टू कितना बैठ रहा है फोर थ्री फोर जीरो। तो नेक्स्ट इक्वेशन हम लिख लेते हैं four x plus three y equals to four three four zero. ये हमारी आ गई सेकेंड इक्वेशन। अब हमें एक्स और वाई की वैल्यू निकालनी है, क्योंकि उसने कहा है एक चेयर की कॉस्ट और एक टेबल की कॉस्ट निकालनी है, तो एक चेयर की कॉस्ट एक्स थी और टेबल की कॉस्ट वाई थी, राइट। तो यहाँ पे आप ये भी लिख सकते हैं cost of one chair, दोबारा से, राइट। तो अब कैसे सॉल्व करेंगे? अब आप देखें यहाँ पे हम या तो एलिमिनेशन मेथड या सब्सटीट्यूशन मेथड, दो टाइप के मेथड थे। मैं यहाँ पे क्योंकि हमें पता है कि x के कॉफिशिएंट दोनों इक्वेशंस में अलग अलग हैं और y के कॉफिशिएंट्स अलग अलग हैं, तो हम क्या करते थे, एलिमिनेशन मेथड यूज करते थे। तो मैं क्या करूँगी, फर्स्ट इक्वेशन को y के इक्वल, y coefficient same बनाने के लिए या x coefficient same बनाने के लिए हम फर्स्ट इक्वेशन को सेकेंड इक्वेशन के कॉफिशिएंट से मल्टीप्लाई करेंगे और सेकेंड इक्वेशन को फर्स्ट इक्वेशन के कॉफिशिएंट से मल्टीप्लाई करेंगे। तो हमने x को इक्वल बनाना है, तो हमने क्या किया, फर्स्ट इक्वेशन को फोर से मल्टीप्लाई कर दिया और सेकेंड इक्वेशन को फाइव से। तो on multiplying equation first by four and equation second by five, right. तो ये कितना आ गया, ये आ गया twenty x plus four, four की मल्टीप्लाई इसमें, फिर इसमें ट्वेंटी फोर, फोर जो सिक्सटीन एक्स, फिर इससे मल्टीप्लाई होगा, राइट। तो ये आ गया sixteen y equals to double zero, four six ज़ा ट्वेंटी फोर, टू कैरी, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी एंड ट्वेंटी टू। अब इसी तरीके से फाइव की मल्टीप्लाई इस पूरी इक्वेशन में, तो ये आ गया ट्वेंटी एक्स, फाइव थ्री ज़ा fifteen y equals to four zero ज़ा जीरो, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, टू कैरी, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, सिक्सटीन सेवनटीन, कैरी वन, ट्वेंटी and twenty one. तो साइन चेंज करेंगे क्योंकि साइन सेम है दोनों इक्वेशन के। अगर एक प्लस और एक माइनस होता तो साइन चेंज करने की ज़रूरत नहीं थी, कैंसिल हो गया। अब सिक्सटीन वाई प्लस का है और फिफ्टीन वाई माइनस का है, तो आपस में सब्ट्रैक्ट हो जाएंगे। ये कैसे सॉल्व किया उसके लिए आपको जो हमारी थर्ड Exercise है इस चैप्टर की वो देखना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज ये आपको समझ नहीं आ पाएगा। तो देखिए अब ये प्लस का है, ये माइनस का है, तो क्या बच गया y। तो हमने लिखा y, सिक्सटीन में से फिफ्टीन गया, एक वन बचा, तो वन को लिखने की ज़रूरत नहीं है। अब ऐसी two two four double zero में से two one seven double zero minus किया तो ये कितना आया, जीरो जीरो, फोर्टीन में से सेवन गए सेवन, दैट्स इट, सेवन हंड्रेड। अब हमने इस y की वैल्यू किसी भी एक इक्वेशन में रख ली, putting Y equals to 700 in equation 1. Equation 1 में रखी तो ये आया 5x plus 4 into 700 equals to 5600. तो ये कितना आ गया 5x plus 2800 equals to 5600. तो 5x कितना आ गया 5600 माइनस 2800. तो 5x आ गया डबल ज़ीरो, सिक्सटीन में से एट गया एट, फोर में से टू गया टू, एक्स कितना आ गया that is 2800 divided by 5. तो फाइव फाइव ज़ा twenty five, twenty six, twenty seven, twenty eight, five six ज़ा थर्टी एंड ज़ीरो. तो कॉस्ट ऑफ चेयर कितनी आ गई, कॉस्ट ऑफ चेयर आ गई एक्स थी, एक्स की वैल्यू कितनी है 560, तो हमने 560 लिख दिया, 560 रुपीज़। और कॉस्ट ऑफ टेबल कितनी आ गई that is rupees 700 is the answer.